लाइफ हमेशा बहुत ही अनेक्सपेक्टेट से टर्ण्स लेती है इसी एसे टर्ण पर कब हमें प्यार हो जाए कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं इसे एक ब्यूटिफुल सी थीम के साथ आज के हमारी मूवी ते प्रपोजर ए 2009 की एक रोमैंटिक हॉलिवड मूवी आती है इसकी स्टोरी लाइन को बता ना स्पोईलर होगा बटाया शोरियो एक बहुत ही अच्छी मूवी है तो अंदग इस वीडियो को जरू देखेगा अगर आपको एक्स्पेशन अचा लगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा तब बिना इस दरी के एक्स्पेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ड होती है और हम हमारी मेन क्यारेक्टर मार्गरेट को देखते है जो एक पूप पुब्लीशिंग कमपनी में एटिटर थी है हमारा सेकर्ड मेन क्यारेक्टर जिसका नाम है एंड्रू यह उसके लिए असिस्टन था हो आज जरा उटने में लेट हो गया तो जल्दी से रेडी होकर कॉफी लेकर मार्गरेट के पास बहुत जाता है जाते जाते हैं उसके हाथ से कॉफी भी नीचे किर गई थी मार्गरेट अब तक ऑफिस में आई नहीं थी तो डर कर जल्दी से अपना शर्टो बदल लेता है इसके लिए अपने कोवरक और को उसे एक गेम के बहुत एक्सपेंसिव टिकिट भी देने पड़े थे जब भी मार्गरेट ऑफिस में आती है तो फर्स्ट परसन हमेशा सब को मेल कर देता है कि ऑफिस में आ चुकी है तो सब लोग काम करने लग जाते है वो बहुत ही जादा स्टिक्ट है उसके किलाफ कोई भी नहीं जाता मार्गरेट चाहती थी कि एक आर्टिस भूक लिखे पर वो लिखने के लिए रेडि नहीं था तो मार्गरेट खुद उसे कॉल करती है वह अच्छे से बात करकर उसने भूक लिखने के लिए उसे कन्वेंस कर ही दिया था वो अपनी कॉफी पर नोटिस करती हे कि एंडुल का नाम लिखा हुआ है उसने बुज़ा कि मेरी कॉफी को क्या हुआ एंडुल ने कहा कि एक नीची गिर गई थी मागरेट ने कहा कि हम धुनों एक ही टाइप की कॉफी पीते है अगर तुम उससे डर कर सेम टाइप की कॉफी बाई करते हो तो यह बहुत ही पथेटिक है एंडूरु साशुष में उससे डरता था इसी वज़े से सेम कॉफी बाई करता था अब इसके बाद दुनों मिलकर एक इंपलॉई के आफिस में जाते है उस आर्टिस को बुक लीने के लिए मनाने का काम उस इंपलॉई का था पर यह काम मागरेट को करना पड़ा इस वज़े से वह बहुत ज़ादा गुसा थी उससे गन्फरंट करती है और उससे पता चलता है कि उस इंपलॉई ने ट्राइ भी नहीं किया था इस वज़े से उसे फायर कर देती है वो इंपलॉई बहुत ज़ादा गुसा होगिया और उफिस में सब के सामने उसे बहुत गालिया देता है उसने मागरेट से का तुम अकेली हो इसी वज़े से अपना फ्रस्टेशन सब लोगों पर उतारती हो इसके बाद मागरेट एंड्रू से गयती है हमें विकेंड पर भी काम करना पड़ेगा उसे इंपलॉई के सारे कॉंट्रक्स हमें देखने पड़ेंगे एंड्रू के ग्राणमा का 19 बटे आने वाला है तो इस वज़े से वो घर पर जाने वाला था पर अब मारगरेट की वज़े से नहीं जा पाएगा नेकसे में मारगरेट को उसके बोस उसके पास बुलाते हैं तो यह थे हैं तुम्हारी इमिगरंट ओफिस के कॉल आया था वो तुमसे अपॉर्मेंट लेना चाहते थे पर तुम बहुत ही बीजी थी और विदाउट पर्मिशन तुम किसी अलग कंट्री में भी गई हुई तो इस स्वजे से अब वो तुमें डिपोर्ट कर देने वाले हैं मारगरेट को इससे शौक लगता है उसरा लगा कि कुछ नगुछ तो पर इसमें वो कुछ भी कर नहीं सकती थी अगर वो इस कंट्री में नहीं रह रही है तो इस ऑफिस में भी काम नहीं कर सकती अजानक से जब ये मिटिंग हो रही थी तो एंड्रू से लेने के लिए आया तो मार्गरेट को एक आइडिया आता है कि अगर वो एंड्रू से शादी कर लेगी तो यहाँ की सिटीजन हो बन सकती है उसने अपने बॉस से गा कि मेरे बास आपको देने के लिए एक न्यूज है मैं और एंड्रू हम दोनों शादी कर रहे है इतने दिनों से एक साथ हम काम कर रहे है अने एकस्पेक्टर मुवमेंट पर हम दोनों को प्यार हो गया यह सब सुनना एंड्रू के लिए एक शौक ही था वो अपने बॉस के खिलाव जानी सकता तो हाव में हाव मिलाता है बॉस यह पूरी मार्गरेट की चाल समझ गया पर उसे कहते हैं सिर्फ इन सब चीज़ों को लीगल कर देना ओफिस में जब सब लोगों को एंड्रू और मार्गरेट के बारे में पता चला तो एंड्रू के लिए सब को बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि मार्गरेट अब उसका जीना बरबाद कर देगी एंड्रू मार्गरेट से बुचता है कि तुम्हें सब कर क्या रही हो मार्गरेट ने कहा कि अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तो तुम कभी भी व्राइटर बन नहीं पाऊगे एंड्रू का व्राइटर बनना यही एक सबना था और इसी वज़े से जॉब कर रहा था मागरेट कहती है हम शादी करके जल्दी से डिवास ले लेंगे कोई भी प्रॉल्लम नहीं होगा इसके बाद यह दोनों immigration के office में आ है यह दोनों शादी कर रहे है यह वहाँ के officer Gilbert को बता देते है मागरेट ने जिस employee को अभी अभी fire किया था उसने already Gilbert को call कर दिया था Gilbert को बता था कि मागरेट और Andrew यह fake शादी कर रहे है उन्हें इस बात के लिए confront करता है तो मागरेट ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोनों सिर्फ काम करते थे तो इस वज़े से अनेक्सपेक्टेड मुव्मेंट पर हमें प्यार हो गया इस बात पर गिलबर्ट उन पर बिलिव नहीं करता उनसे कहता है वीकेंड खतब होने के बाद हम तुम दोनों का इंटर्विव लेंगे अगर इस इंटर्विव में दोनों का एक दूसरे के बारे में जादा पता नहीं है तो एंड्रू को जेल हो जाएगी और मागरेट को फिर से उसकी कंट्री में फेज दिया जाएगा ओफिजर ने फिर से एंड्रू को एक चार्ण्स दिया सब कुछ सच कहने के लिए पर एंड्रू कुछ भी पताता नहीं ओफिजर ने पुछा कि तुमारे पैरेंस को क्या सब कुछ पता है मागरेट के पैरेंस नहीं थे तो मागरेट कहती हैं एंड्रू के पैरेंट्स को हम इस विकेंड पर बताने वाले हैं यहाँ से निकलने के बाद मागरेट एंड्रू को अपॉइंड्मेंट वेगिरा इन सब चीजों के इंस्ट्रक्शन दे रही थी पर एंड्रू उसकी कुछ भी बात मानने नहीं वाला उसे गहता है मैं मेरी पूरी लाइफ तुमारे लिए दाओ पर लगा रहा हूँ तो अब तुम मेरा प्रमोशन करोगी अब से मैं तुमारा असिस्टन नहीं हूँ मार्गरेट के पास कोई भी आप्शन नहीं था तो एंड्रू की बात उसे मानने ही पड़ती है अब इस मोके का फायदा उठाकर एंड्रू मार्गरेट से रहता है तुमने मुझे शादी के लिए प्रॉपरली पूछा नहीं इसने देखकर बहुत ही खुश थे मार्गरेट की एज एंड्रू से पड़ी है तो इनके लिए जरा सप्राइस था पर फिर भी इस बात को एक्सेप्ट कर लेते हैं एंड्रू और उसके फादर हमेशा चखड़ते रहते हैं इस वज़े से उसे लेने के लिए नहीं आये थे मार्गरेट ने पूरे टाउन में नोटिस किया क्या जगह तर पकस्टन है यानि कि हर शॉप यह पैकस्टन का था एंड्रू का पूरा नाम में एंड्रू पकस्टन हैं इसका मतलव है यह पूरा टाउन उसकी फैमिली उओन कर द homeade को उपिए इतना जादा अमीर है इसके ब बोट पर वेट कर एक आइलन्ड पर जाते हैं और वही पर उनका घर था वैचारी मार्गरेट पानी से बहुत जादा तरती थी तो इस वज़े से जैकेट पहन करी बोट पर वेट ही मार्गरेट ने एंड्रू से पुछा कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम इतने जादा अमीर हो एंड्रू ने कहा कि मेरी फैमिली रीच है मैं नहीं हूँ जब एक घर बर पहुच है तो इनके लिए बड़ी पार्टी रखी गई थी मार्गरेट एंड्रू के फादर से मिल दिया मार्गरेट जो भी काम करती है इस प्रोफेशन को थोड़ा सा भी रिस्प करें हो इस सिर्फ ऑपोर्चुनिटी पाने के लिए एंड्रू कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं एक्चुल में उसे प्यार करता हूँ वो अपने फादर से गुस्सा हो जाता है और सब लोग को बता देता है कि मार्गरेट उसकी फियांसे है इन दोनों के लिए सब पेसी स्टोर यह उन्हें बता देते हैं सब लोग फिर इनने शियर करने लगे कि एक दुसरे को किस करो जी मार्गरेट और अपोरेट इम्ध के लिए नाम Java करें इसोर्णने बहुत सारे लोग को बेबीज हुए है एंडू डर कर तुरंद इसे फेक देता है एक रूम होने की वज़े से एंडू को बेचारे को नीचे सोना पड़ा सुबा होने के बाद मागरेट को आर्टिस का कॉल आ है उसे लग रहा था कि वो भूग नहीं लिख सकता तो उससे कन्विंस करने के लिए मा मागरेट अपना फोन इगल को मार कर डॉक को बचा लेती है और बाद में इगल ने उसका फोन ही ले लिया उस इगल के पीछे भाग रहे थी है यह सब बहुत ही जादा फणी था ग्रैंडमा और मदर उसे देखकर बहुत हैसते हैं एंडू ने मार्गेट से बूचा कि तु वरना तुम्हारी नीन में तुम्हें मार डालोंगे इसके बाद एंडू अपने फादर से मिला कल रात फादर ने उसे जो भी कहा था इसके लिए उसे सौरी कहते हैं इसके बाद हो गहते हैं मैंने सारा बिजनेस खड़ा किया यह सिर्फ तुम्हारी लेग किया और अब को सिटी में लेकर रहा है उसे क्लब में लेकर जाते हैं जहाँ पर रमोन उनके लिए स्ट्रिप कर रहा था रमोन यह उनका ही इंपलाई है उनके घर पर वो एस शेप भी काम करता है यह मांगरेट के लिए बहुत ही वियर्ड है यह इस पार्टी में एंड्रू के एक्स भी आके उसने कहा कि तुम बहुत ही लगी हो कि एंड्रू तुमारे पास है मागरेट ने पूचा कि तुम्हारा और एंड्रू का ब्रेक अप क्यों हुआ वो गयती कि हम हाई स्कुल में डेट कर रहे थे उसके बाद एंड्रू को लग रहा था कि न्यूय यॉक में जाकर व पास आई वो गयती कि तुमारी वज़े से एंड्रू अब घर पर नहीं आता अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारे साथ वो कोई भी रिलेशनशिप नहीं रखेगा और ये वो नहीं चाहती थी मागरेट इनका जगड़ा सुनकर अपने रूम में चली जाती है वो शावर ले र दोन न्यूड थे तो इनके लिए बहुत ही व्यर्ड वन जाता है रात में मागरेट एक गाना गुन가ुना रही जिस तरीके से treat करती हैं तो उससे बुरा लगता है उसने कहा कि जब मैं 16 साल की थी तो भी मेरे parents की date हो गई थी तब से हमेशा अकेले ही रही है इस वाज़े से कभी भी उसकी long term कोई भी relationship रही नहीं एंड्रू को भी उसके लिए बुरा लगता है सुबह उने पर मदर इनकी ल लगेगा पहले तो यह मना कर रहे थे और बाद में grandma भी आके वो गयती कि अगर मेरी date होके तो मैं तुम्हारी शादी देख नहीं पाऊंगे इस emotional blackmail की वज़े से दोनों मान जाते हैं सब जाने के बाद बिचारे एंड्रू को बहुत ही बुरा लगा वो मागरेट से कहता है कि अगर सब को सच के बारे में पता चला तो बहुत ही बुरा होगा मागरेट कहती कि ऐसा कुछ पे नहीं होगा हम थोड़ी दिन में divorce ले लेंगे और बाद में तुम उन्हें बता देना वो एंड्रू का सहारा देते हुए उसके पास आ गई थे यह दोनों करीब आने लग है यह बाद मागरेट रियलाइस करकर वहाँ से चली जाती है वो अक्यली बाइसिकल राइड करने के लिए वो अपने आप से कह रही थी ज्यादा इमोशनल मत बनो इस सिर्फ एक बिजनेस डील है इसके बाद एंड्रू और मागरेट शॉपिंग करने के लिए टाउन में आ जाती थी क्या अड्रू अभी अपने त्व को like करता है पर अड्रू अब इसे लाइक नहीं करता था टाउन में ग्रैनमा और मदर इन दोनों से मिल जाते है ऑन मांगरेट को एक शौप में लेकर गया है ग्रैनमा उसे वेडिंग ट्रेस देती है कहती है मेरी शादी भी इसम दोशनल हो जाती है इतना प्यार कभी भी किसी ने उसे किया नहीं था ग्रैंड मन उसे फोस किया कहती है तुम इसमें बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही हो तुमें लेना ही पड़ेगा इन सब बातों की वज़े से मागरेट डिस्टब हो के वह एंडू के साथ बोट में चा रही थी उनका एक्सिडेंट हो सकता था तो एंडू ने बोट उससे ले लिए वो जल्दी से इसे टन करता है और मागरेट पानी में नीचे गिर गई उससे देनना आता नहीं था तो बहुत ज़्यादा डर गई थी पर एंडू ने उसे बचा लिया उसका ख्याल रखता है यह दोनों जब घर पर आय तो एंडू के फादर के साथ एमिगरेशन का आफिससर गिलबर्ड भी था गिलबर्ड ने फादर को सब कुश बात बता दी थी फादर ने गिल्बोर्ड को पैसे दे दिये थे इस वज़े अंड्रू से कहता है कि अब भी अगर तुम सब कुछ सच सच बता दो तुम्हें कोई भी जेल नहीं होगी अंड्रू कहता है कि हम सचच में एक दूसरे से प्यार करते हैं और वहाँ से वह चला किया मागरेट ने कहा कि तुम मेरे लिए सब कुछ कर क्यों रहे हो अंड्रू कहता है कि अगर मेरी जगापर तुम होती है तुम भी यही करती है शाम में इनके बास ग्रैंड माई और मागरेट को अपने रूम में लेकर जाती है कहती है कल वेडिंग नाइट है तो आज रात तुम दोनों को एक साथ नहीं सोना है डिरेक्ली अगली दिन वेडिंग की सारी तैयरी हो गई थी इनकी वेडिंग सेरोमने स्टार्ट होती है वेडिंग के वक मागरेट को बहुत ही बुरा लगता है इस तरीके से और सब लोग को बेवकुफ नहीं बना सकती है उसने वेडिंग रोक दी और सब लोग को सब कुछ सच सच बता दिया एन्डू उसके पीछे-पीछे रूम में आया उसने एन्डू के लिए गलेटर लिखा था वो गह थी कि तुमने जो बुक लिखे है या एक्च्छल में बहुत ही अमेजिंग है तुम मेरे एक अच्छे असिस्टन्ट है तो इस सवजे से मैंने तुमारी बुक पब्लिश नहीं की थी पर अब मैं जाने से पहले तुमारी बुक पब्लिश कर दूँगे तुम बहुत ही अमेजिंग हो और अच्छी लाइफ जीना एंड्रू के पीछे पीचे उसकी एक्स गल्फरेंड भी आई एंड्रू कहता कि मार्गरेट पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो उसने मेरा जीना हराम करकर रखाया एस गल्फरेंड को पता था कि एंड्रू मार्गरेट से बहुत ही प्यार करती है तुसे बुछती हैं क्या तुम उसे ऐसे ही ज़ाने दो कि एंड्रू फे जल्दी जल्दी निकलने लग या उसके फादर हुसे रोकते हैं और गहते कि तुम कर क्या रहे हो फादर और एंड्रू में जगडा स्टार्ट हो जाता है तभी ग्रैंडमा को हार्ट अटक आने लग गया वो जल्दी से उसे प्लेन में बिटा कर होस्पिटल में लेकर जा रहे थे ग्रैंडमा फादर और एंड्रू से यह थे हैं तुम दोनों का way of thinking बहुत ही अलग अलग है पर तुम दोनों family हो तो इस वज़े से तुमें जगड़ना नहीं चाहिए मेरे मरने से पहले मुझे तुम promise करो कि कभी भी नहीं जगड़ोगे यह दोनों promise करते हैं तब ग्रैंडमा उटकर खड़ी होके उसे heart attack आया ही नहीं था उसने फिर पाइलेट से कहा कि जल्दी से हमें एरपोर्ट पर लेकर चलो यह सब लोग जब तक एरपोर्ट पर भोचे तब तक बहुत ही लेट हो चुका था अल्रेड़ी मार्गरेट वहाँ से चली गई थी ग्रैंडमा और मदर को बहुत ही बुरा लगता है फादर ने बुचा कि यह सब हो क्या रहा है मदर कहती कि मार्गरेट भी एंडू से प्यार कर दिया उसे heart नहीं करना चाती थी तो इसी वज़े से और चली गई अब इसके बाद हम फिर से मार्गरेट को अपने ओफिस में देखते हैं वो अपना सब सामान लेकर यहाँ से जा रही थी तो एंडू वहाँ पर आ किया एंडू से कहता है इतने साल मैंने तुम्हारे साथ काम किया मुझे हमेशा लगता था मैं तुम्हें मार डालो अब जब मैं तुम्हें जानने लग्या हो तो तुम मुझे बहुत ही अच्छे लगती हो तुमसे प्यार करता हो हमारे बीच जो भी हुआ यह बहुत यूनिक था मागरेट कहती कि मुझसे प्यार करना है बहुत ही हार्ड होगा एंडुर का अद्धा की रिलेशन्शिप हार्ड होती ही है इसके बाद हम इनकी इमिग्रेशन की इंटरुई देख सकते हैं जो सक्सेस्फुल हुए और इन्होंने शादी कर ली इसे के साथ इस मुवी की स्वीट सी एंडिंग हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आथ रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल ने डिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा फिर से में लेंगे और एक नेमू के साथ तुकते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है